रिवा की यातायात से जुड़ी समस्या जल्द खत्म होगी RTO विभाग के काम में और पारदर्शिता लाई जाएगी जनता को जल्दी रहत तै सीमा में काम करने पर जोड दिया जाएगा कहा नवागत RTO ने रिवा दर्शन से बादचीत में देखिए बादचीत के प्रमुकान्श नमस्कार दर्शकूं आज हमारे साथ मज़ूद है एक ऐसी खास सेक्षियत जिनके बारे में हम वो क्या करते हैं उनका क्या प्रोफेशन है उसकी बादचीत थोड़ा बाद में करेगे पहले मैं आपको बता दूँ रिवा सहर में आवा गमन को लेकर कहीं सडके खराब हैं कहीं गाड़ियां बहुत जादा हैं आपका तालुक इनी भी भादों से है जैसा कि मैं आपको बता दूँ हमारे साथ जो मज़ूद है वो हैं रिवा के नवागत आईटियो संतोस पाल संतोस पाल जी आपका इस्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है धन्यवाज जावेज जी मैं आपको बता दूँ आप इसके पहले इंदोर नर्सिंगपूर सिवनी मंडला छिनवाडा जबलपूर यू कहा जाए कि आधे मध्वर्देश को गूम के नस्दीक से देख च चाहता हूं कि आपने मुझे रिवा दर्शन में बुलाया यह स्वभाग यह मुझे मिला इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया जहां तक आपके प्रश्ण का सवाल है कि रिवा कैसा लगा रिवा मुझे दिलदारों का शहर लगा पहली बात तो मैं यह बोलूँग लोग अच्छे हैं काम करना चाहते हैं इस जिले को आगे बढ़ाना चाहते हैं थोड़ी सी कमी है तो प्रॉपर गाइडेंस और निफ्सरस होती और समय सबसे ज़्यादा बलवान होता है दीर दीर मुझे लग रहा है वो चीज़ें रिवा में आएंगे रिवा में आएंग वाकई आपने एक हपते में रिवा को काफी नजदीक से पढ़ लिया है मुझे पूरी उम्मीद है कि रिवा शहर में आगे आने वाले समय में एक अच्छा एक बेहतर काम आपके विवाग द्वारा संचालित होगा तो मैं आपसे सबसे पहले जानना चाहूंगा कि आपने लगबग लगबग आदे मद्व प्रदेश में कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में काम किया है सबसे मुश्किल विवाग में आप रहे हैं आपको उन शहरों और जब से आप रिवा आए हैं उन में क्या अंतर मैसूस हुआ देखी जैसा कि मैंने पहले भी आपको भी पिछले सवाल में बूला कि रिवा में संभावनाय अपार हैं केवल विभागी इस तरकी अगर बात करूं तो जो लैकुना था वो नेत्रत्रुशंता का था परिवन बवस्ता का जहां तक प्रश्ण है तो वहनों की तादाद काफी है रिवा में और उनको संकलित करके बहतर ढंग से संचालन कर उनको एक अनुशाशन में लाया जाना यहां सबसे बड़ी चुनोती है यह मुझे फर्क महसूस हुआ अन्य जिलों में और रिवा जिल कुंट्र expectation के बाहर उटो चालग जैसे हर station में होते हैं वैसे वहां हेनर सीमपूर में गई लक्री आव स्था का आंर सबसाइन के सामने फैले होते थे और station के सवारिम्न से वेश्ख अतरती थी को बहार ढती प्लैटफॉर्म से तो हां पकाड़ए महिलाओं को आई ये बैठी आई ये बैठी करके ऐसी बात की जाए फिर वहां के तत्कालीन कलेक्टर महोदे नहीं होती तो मेरा ये प्रयास रहेगा कि ऐसा कुछ डिसिप्लेंड चीजें यहां पर हो जाएं जिससे की जब मैं यहां से जाओं तो एक यादगार रह जाए कि आपने इस बात को पकड़ लिया कि यहां पर सबसे ज्यादा अव्योस्थित आटो की व्योस्ता है तो सबसे पहले यह माना जाए रिवा शहर एक व्योस्तित शहर के रूप में आपके कारिकाल में नजर आए प्रयास प्रयास बिल्कुल यहीं रहेंगे कि एक अच्छी व्योस्था बनाई जाए और हित दोनों के प्रभावित हूं ना हो जिन से आपके जैसे विभाग में भी काफी जहां पर काम कराने वालों की काफी भीड होती है समय पर काम नहीं होता तो आपकी नजर क्या उस तरफ भी रहें जिस दिन में पहले दिन रिवा के आल्टियों दफ्तर में आया तो मुझे कहना तो नहीं चेले कि अजीब सी फीलिंग महसूस हुई कि यह दफ्तर जैसा नही फैले हुए खड़े थे कि गाली जाने की जगा नहीं है जगा जगा पान के पीक पड़े हुए है देखके कुछ अच्छा नहीं लगा तो और पूरे में मतलब अवांचित लोगों की थोड़ी सी जमघट सी वहां मुझे महसूस हुई अब प्रयास शुरू हो गए है धीरे जैसे अगर आपके जबलपूर दफ्तर जाएंगे तो वहां बाहरी एक बहुत बड़ा बोड लगा हुग आप जेखेंगे कि आपको किसी भी बाहरी व्यक्ति से मिलने कोई आवश्यक्ता नहीं है आप सीधे संबंदित विभाग में संपर करें अपने दस्तावेज जमा कर मेरा प्रथम प्रयास यही रहेगा कि आम जनता से सीधे वहां स्वामी से सीधे लाइसे जिसको चाहिए उससे सीधे जिसको अपने वहां का पंजियन कराना है उस व्यक्ति से हमारे रूबरू संपर्कों मध्यस्त की हमें आवश्यक्ता ना पड़े आम अवाम का पैसा है ब पर सबस्क्राइब ने आदियों कि पहले आपके लिए सबसे बहतर घोशना कहा जा सकता है आप दारेक जाएए, संबन्दित विवाग में जाएए, अपना काम कराएए, शुल्क जमा करिए, निर्दारिक समय पे आप अपना काम लीजेए चलिए, सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए, आप से हम जानना चाहेंगे कि महिलाओं को लिए खासकर आपके विवाग में महिलाओं के लेकर काफी दिक्कतों का सामना करता करना पड़ था है, वो जब विवाग में जाती है, उनको ना पैठने की की जगा होती है ना अपना वहान ठीकके खड़े की जगा उनके लिए आप सही कहा कि कम से रीवा दुट्र में तो ये पुरुष्टों के लिए यह नहीं है तो आपकी जानकारी के लिए बताना चाहोंगा कि जोईन करने के तुरंत बाद मानिय कलेक्टर महुद्या से मेरी बात हुई और मानिय मंत्री राजिन्द्र शुकला जी से भी मेरी भेट विए संबन में चर्चा हुई है अभी हम बहुत जल्द ही अपने नव निरुष भवन में शिफ्ट होने जा रहे हैं और शायद आपने अब भवन देखा इन देखा मुझे आइडिया नहीं है लेकिन वहां पर परियाप्त जगह है बहुत शांदार बिल्डिंग भूट ही खुब सुदर बिल्डिंग शाशन ने बनाए है जिले के मता प्रदेश के हर जिले में बनाई है और इसमें महिलाओं के लिए प्रथक लैसेन्स कोई भी महिला आभीड़ हैं अपना ओंलाइन के माध्यम से कोई भी फीस नहीं देनी है गर्ट वहां धनग मैं तर्षकों की तरफ से कुछ लोग यह नहीं मालू होतीय कि नई योजना हैं कौन सी आई हैं उनका क्रियानवन कैसे होता है इसके बारे में जरा हमारे दर्शकों को कुछ अंपना निश्यत तोर पर आप सही कह रहे हैं कि रेट टेपिर्जम और व्यूरोक्रैसी के कारण यह चीजों का व्यापक प्रचार पसाद नहीं हो पाता है लेकिन चुंकि महतोकांची योजना मुक् French मंत्री चालक परिचालक कल्याण योजना इस योजना के अंतरगत्र साथ रहात की चालक परिचालों को विभिन्य योज्ञाव का व्युग विभागों के माध्यम से दिया जाता है घर्यूरा, इपरीवकी सभिः नहीं का के माध्याहित हिइ, रहा है इसमें इनके जैसे इनकी पत्नी को बच्छा होता है तो मात्रतों का अवकाश और प्रित्रत अवकाश फ्री डेलेवरी की सुविधा प्रसब की सुविधा साथी साथ एक्सीडेंट होने की स्थिती में इनको राशी प्रदान की अजाना मृत्ती होने की दसा में विव करना चाहता हूं कि उनके पाद जितने भी कमर्शिल ड्राइवर से उनके ड्राइविंग लाइसेंस वो समंगर आईडी हमें दें जिससी कि हम उनका समंगर पोल्टर के माध्यम से चालक परिचालक कल्यान योजना में पंजयन कराके उनको इश्वन्ना करें कभी विप्रीत प प्रियास करके जाओं कि यहां से जाने के बाद रीवा कै आम जन्मानस में ये रहे की को कैसा सवओ गातल देखे गया जो की लंबे लिए समयता कि दू न्दू तक जाने वाली हो इस से कि सहर के यातायात को एक बहुतर बहुतर स्थिति में लिःजा रसकौन अभी हम संतोस पाल जी से बात कर रहे हैं जैसा कि आपको हमने पहले बताया था अभी आपको आए एक हपता ही हुआ है आपने रिवा को काफी नजदीक से इस दौरान देख लिया उनके एक शब्द नहीं बता दिया कि रिवा दिलदारों का शहर है मैं रिवा दर्शन की तरफ से आप शहर क्वाशियों की तरफ से आटियोज आपको बताना चाहूंगा कि रिवा वाकश दिलदारों का शहर है आप एक कदम आगे बढ़ाएंगे हम आपके पीछे पीछे चलने के लिए त्यार हैं हम सब चाहते हैं रिवा की विवस्था बदल रहा है रिवा दर्शन से बाचीत करने के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत-बहुत शुक्रिया जावें जी आपको